Hello friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, Rppay mobile application को आप यूज करके इसमें एईपीएस यानी किसी का भी पैसा आधार कार्ड से विड्रॉ कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं। इसके अलावा आप रिचार्जेस कर सकते हैं, बिल पेमेंट, मनी ट्रांसफर आपको RP पे एप्लीकेशन में मिल जाती है और इन सब पे आपको कमीशन भी अच्छा मिल जाता है। मैं आपको इसका फुल डिटेल्स बताऊंगा और RP पे में कुछ नई अपडेट्स है जिसके बारे में मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा और इसकी सर्विसेज और इसका कमीशन स्लैब मैं आपको फुल डिटेल्स इस वीडियो में कवर करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। जैसा कि गाइस आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप इस एप्लीकेशन को यहाँ RP पे रिटर्न यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में। यहाँ पे देख सकते हैं 4.5 की इसकी स्टार रेटिंग है और इसमें जो है कि 8 रिव्यूज है। जो भी रिव्यूज है यहाँ पे ये पॉजिटिव रिव्यूज, पॉजिटिव रिव्यूज हैं गाइस, ठीक है। जैसे आप इसके रेटिंग और रिव्यूज पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं सारे जो रिव्यूज हैं इनका पॉजिटिव रिव्यूज यहाँ पे मिल रहा है। ये उनका रिव्यूज है जो कस्टमर ये RP पे एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, उनका ये रिव्यूज है, यानी कि ये अच्छा खासा वर्क कर रहा है और आप भी इसके साथ जो है कि अर्न कर सकते हैं पैसे। अच्छा वर्क ये एप्लीकेशन अभी भी कर रहा है। सो गाइस चलिए यहाँ पे सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। ओके गाइस, जब आप इसे ओपन कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे परमिशंस अलाउ करना है, जिसे कि आप यहाँ पे अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा यूजर इंटरफेस दे-, देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी एक आईडी लेने की, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आप उनसे कॉन्टैक्ट करके इसकी आईडी ले सकते हैं। जब आईडी आपको मिल जाएगा तो ये मोबाइल नंबर जो आपका वहाँ पर रजिस्टर्ड होगा वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है और डाल के यहाँ वेरीफाई कर देना है। यहाँ पे डाल के वेरीफाई आपको इस पर क्लिक कर दीजिए। गाइस उस नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आप वेरीफाई करा देंगे तो आपके सामने यहाँ इसका लॉगिन हो जाएंगे आप। साइन अप होने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सबसे ऊपर आपको यहाँ पे वॉलेट बैलेंस देखने को मिल जाएगा, जो भी आपका वॉलेट में बैलेंस होगा ये आप यहीं पे देख सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको दूसरा जो ऑप्शन मिल जाता है इसमें मनी ट्रांसफर का, तो आप मनी ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हैं यूपीआई के द्वारा, क्यूआर कोड के द्वारा आप पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं, या फिर आप बेनिफिशियरी के द्वारा जो है कि ट्रांसफर कर सकते हैं, बेनिफिशियरी इसमें ऐड करके, तो आप मनी ट्रांसफर इजीली कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस आपको इसकी हिस्ट्री चेक करने का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। इसके बाद गाइस आपको एईपीएस ट्रांजेक्शन का इसमें ऑप्शन मिल जाता है। बाद आप इसमें एईपीएस ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं और इसकी हिस्ट्री भी यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद गाइस आपको माई क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है। ये जो क्यूआर कोड है ये आपका है, आप किसी से भी इसको शेयर कर सकते हैं और पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पेमेंट आपके अकाउंट में हो जाएगा। माई वीपीए अकाउंट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं।
यहाँ पे मनी के लिए आप सेंड रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, माई कमीशन भी आप यहाँ पे जो है कि चेक कर सकते हैं। ये सब आपको डैशबोर्ड में ये फैसिलिटीज इसकी मिल जाती हैं। डैशबोर्ड में ऊपर आपको ये जो थ्री लाइन का निशान दिख रहा है, जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका क्यूआर कोड तो यहाँ पे देखने को मिल ही जाता है। यहाँ पे फंड ऐड करने का भी ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको रिचार्जेस और बिल पेमेंट सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं prepaid mobile recharge, postpaid, DTH, electricity bill payment, land, gas, water bill payment आपको इसमें मिल जाता है। यानी कि इस तरह से आप जो है कि रिचार्जेस और बिल पेमेंट भी आप इस एप्लीकेशन के मदद से कर सकते हैं और इस पे आप कमीशन भी अच्छी खासी अर्न कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सेटलमेंट अमाउंट करने का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, इजीली आप सेटलमेंट कर सकते हैं। चाहे यहाँ पे सेटलमेंट कर सकते हैं। सेटलमेंट करने के लिए आपको I M P S, N E F T, R T G S का ऑप्शन मिल जाता है। आप I am P S से भी इंस्टेंट जो है कि अपने अमाउंट सेटलमेंट आप कर सकते हैं बिना कोई दिक्कत के। तो इसमें आपको ये भी फैसिलिटीज इसमें मिल जाती हैं और आपको इसमें कमीशन स्ट्रक्चर भी देखने को मिल जाता है। कमीशन स्ट्रक्चर के ऊपर जब क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको कमीशन वन बाय वन बताएगा। ये जो कमीशन आप देख रहे हैं ये प्रीपेड मोबाइल रिचार्जेस पे मिलने वाला कमीशन है। ये मैं वन बाय वन तो नहीं बता पाऊंगा, आप वीडियो को जरा पोस्ट करके आप देख सकते हैं। ये कमीशन आपको रिटेलर को मिलता है प्रीपेड मोबाइल रिचार्जेस पे। पोस्टपेड का आप यहाँ पे देख सकते हैं, पोस्टपेड पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पोस्टपेड में ये पचहत्तर पैसे का जो यहाँ पे कमीशन आपको देखने को मिल रहा है, ये कमीशन आपको पोस्टपेड बिल पेमेंट पे मिल जाता है। डीटीएच में आपको मैं यहाँ पे बता दूं, डीटीएच पे आपको कौन सा कमीशन मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप जो देख रहे हैं ये डीटीएच पे मिलने वाला कमीशन है। आप वीडियो को थोड़ा देर के लिए पोस्ट कर दीजिए और पोस्ट करके आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कमीशन रिटेलर को डीटीएच पे मिलता है। लैंडलाइन का कमीशन मैं आपको यहाँ पे बता दूं, लैंडलाइन में आपको कमीशन क्या मिलता है। कमीशन देख रहे हैं पचहत्तर पैसे का, ये आपको लैंडलाइन में, इलेक्ट्रिसिटी में, गैस में, वाटर में आपको ये जो कमीशन है ये देखने को इसमें मिल जाता है। यही कमीशन आपको पचहत्तर पैसे का मिलता है इन बिल पेमेंट्स में। गाइस एईपीएस पे मिलने वाले कमीशन की, तो ये जो कमीशन आप देख रहे हैं ये एईपीएस पे कमीशन आपको यानी रिटेलर को मिल जाता है। अगर आप चार हज़ार तक अगर आप विड्रॉ करते हैं तो 0.2 परसेंट का कमीशन मिल जाता है। चार हज़ार से लेके दस हज़ार तक के विड्रॉ पे आपको नौ रुपए का कमीशन यहाँ पे फ्लैट मिल जाता है। अब गाइस बात कर लें मनी ट्रांसफर की कमीशन की और सरचार्जेस की। गाइस यहाँ मनी ट्रांसफर में कमीशन और सरचार्जेस कुछ इस प्रकार है, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं। बिलो पच्चीस हजार यानी पच्चीस हजार से कम के मनी ट्रांसफर पे बीस रुपए का सरचार्ज होगा और सात रुपए रिटेलर का कमीशन और पाँच रुपए डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन होगा। इसके अलावा गाइस बात करें पच्चीस हजार से ज़्यादा के मनी ट्रांसफर की तो पैंतीस रुपए सरचार्ज होगा, बारह रुपए कमीशन होगा रिटेलर का और दस रुपए कमीशन होगा डिस्ट्रीब्यूटर का।
बात करें गाइस आईडी की कॉस्ट की, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फी हंड्रेड रुपीस है, जो नॉमिनल चार्जेस है। दरअसल होता यह था कि जिनको यूज नहीं करना है वो भी जो रजिस्ट्रेशन करके बस ऐसे ही टाइम पास करते थे, इसीलिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीस नॉमिनल चार्जेस दिया गया है रजिस्ट्रेशन चार्जेस। और आपको ये स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा है, इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आपको मिलेगा आईडी, आप इस नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये नंबर मिल जाएगा और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आईडी लेके आप वर्क इनके साथ कर सकते हैं और अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो काफी पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। चलो सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।